नमस्कार, Capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। इस वक्त की बड़ी खबर gyanvapi masjid survey मामले से जुड़ी हुई है। आज 17 तारीख है, आज सर्वे की रिपोर्ट कोर्ट में सौंपनी थी, लेकिन इस वक्त बड़ी अपडेट, बड़ी जानकारी ये मिल पा रही है कि आज सर्वे की रिपोर्ट नहीं सौंपी जाएगी। कोर्ट कमिश्नर ने 2 से 3 दिन का वक्त मांगा है, क्योंकि 10 घंटे से ज्यादा की वीडियोग्राफी है, 1500 से ज्यादा फोटोग्राफ्स है, उन सभी को एक रिपोर्ट में पेश करने में वक्त लग सकता है और इसी वजह से कोर्ट कमिश्नर ने वक्त मांगा है। साथ ही एक और नए कमिश्नर की नियुक्ति की भी मांग की गई है। पर इस बीच पूरे हलचल में एक पुराना वीडियो जबरदस्त वायरल हो रहा है सोशल मीडिया पर, जो मस्जिद के अंदर का है, जहां पे शिवलिंग साफ-साफ नजर आ रहा है। तो सबसे पहले आपको वो वीडियो दिखाते हैं। आप इस वीडियो में देख सकते हैं कि ये मस्जिद का अंदर का वीडियो है जो इस वक्त काफी ज्यादा चर्चाओं में बना हुआ है और इस वीडियो में आप साफ-साफ शिवलिंग को देख सकते हैं। दरअसल कुछ मुस्लिम लोग हैं जो वहां पे साफ सफाई कर रहे हैं, पर जिस शिवलिंग का दावा किया जा रहा है, जो चर्चाओं में चल रहा है, वो शिवलिंग को आप साफ-साफ इस कुएं के अंदर देख सकते हैं। यही वो वजूखाना है जहां पे मुस्लिम लोग वजू करते थे और इसी की जब सफाई की गई तो शिवलिंग की प्राप्ति हुई। अब जरा आपको सामने से और नजदीक से शिवलिंग दिखाते हैं, जरा देख लीजिए। यही शिवलिंग है जिसकी प्राप्ति हुई है और यही, अ, हिंदू पक्ष की तरफ से दावा किया जा रहा है। पर वकीलों का ये कहना है कि, अ, जो शिवलिंग है उसे खंडित करने की भी कोशिश की गई। आप इसमें साफ-साफ देख सकते हैं कि जो शिवलिंग है वो थोड़ा सा खंडित जरूर नजर आ रहा है। तो ये वीडियो जबरदस्त वायरल हो रहा है और सबसे बड़ी अपडेट, सबसे बड़ी जानकारी आपको दे दें कि जब हिंदू पक्ष से इस वीडियो के बारे में पूछा गया कि एक वीडियो वायरल हो रहा है, इसकी सच्चाई क्या है, तो सोहन लाल ने साफ-साफ पे तौर पे यही कह दिया कि हाँ, ये वीडियो सच है। जब वो सर्वे के लिए अंदर गए थे तो उन्होंने ठीक इसी तरह का शिवलिंग देखा था। तो इस बड़ी खबर पे मेरे साथ न्यूज रूम से जुड़े हुए हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. सबसे पहले आज की ताजा अपडेट क्या?
ताजा अपडेट यह है कि बनारस में कोर्ट में अभी ये जो सर्वे की रिपोर्ट है वो पेश नहीं हो सकी है, कल किया जाएगा। But in the mean time Banaras के कोर्ट से सख्त आदेश दिए गए हैं। वो आदेश ये है कि सीआरपीएफ वहां पे 24/7 मौजूद रहेगा, किसी की भी एंट्री वहां पे बैन रहेगी। अदालत ने साफ-साफ कहा है कि किसी भी कीमत पर सबूतों के साथ छेड़खानी नहीं होनी चाहिए और इसके लिए प्रशासन को जिम्मेदार बताया गया है कि अगर कोई गड़बड़ी होती है तो आप जिम्मेदार होंगे। तो ज्ञानवापी जो मंदिर है उसके चारों तरफ सुरक्षा व्यवस्था लगा दी गई है। अब परिंदा भी पर नहीं मार सकता वहां पे। तो एक तो वहां पे जो तत्काल आदेश जो दिया गया है वो ये है। दूसरी तरफ दो मसले कोर्ट पहुंच गए सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट में भी सुनवाई नहीं हुई है। जैसे ही वहां पे सुनवाई शुरू होगी दर्शकों को हम इसकी आ, इसका अपडेट देंगे। क्या हुआ है कोर्ट में? कोर्ट में पहले से एक अर्जी लगी हुई थी कि जिसमें ये कहा गया था कि ये सर्वे पे रोक लगाया जाए। कोर्ट ने कहा कि भाई सर्वे पे कैसे रोक, रोक लगाए, क्या आपका कहना है, नहीं कहना है, उन सारी चीज़ों के ऊपर हम बातचीत करेंगे। उसके बाद दूसरा, जब वहां पे शिवलिंग होने का दावा किया गया, वापस मुस्लिम पक्ष सुप्रीम कोर्ट जाता है और ये कहता है कि ये जो 1991 के जो कानून है उसका उल्लंघन है और इसमें जो सारी प्रक्रिया जो कोर्ट की तरफ से की जा रही है, जैसे बैन लगाया जा रहा है, वहाँ पे साक्ष्य को, सबूत को नहीं मिटाने के लिए जो आदेश दिए गए हैं, जो अंदर सीआरपीएफ को बिठा दिया गया है प्रशासन के द्वारा, वहाँ पे उस वापी को, जिसको ये लोग वजू खाना कहते हैं, वजू खाना को जो है बिल्कुल सीक्रेट उसको सील कर दिया गया। तो ये सारी चीज़ों की इन आदेशों को पलटा जाए, ये इलीगल है, ये प्ली लेकर के ये लोग सुप्रीम कोर्ट गए हैं। जैसे ये लोग सुप्रीम कोर्ट पहुंचते हैं, हिंदू पक्ष भी वहां पे चला जाता है। हिंदू सेना वहां पे प्ली करती है और ये कहती है कि भाई हमारे पक्ष को भी सुना जाए। आप ये जो मुस्लिम पक्ष जो अपना प्ली लेकर के सुप्रीम कोर्ट पहुंचे हैं, उसकी सुनवाई के दौरान हमारे पक्ष को भी सुना जाए। और इनका ये पक्ष ये है कि 1991 का जो कानून जिसका ये लोग हवाला दे रहे हैं वो ज्ञानवापी के केस में लागू नहीं होता है, क्योंकि इसी कानून का एक सब क्लॉज है जो ये कहता है कि ये सारी चीजें वो धरोहर वो बाहर हैं जो एएसआई के द्वारा प्रोटेक्टेड है। मतलब मंदिर मस्जिद का मसला तो अपनी जगह पे है, जहां जिसको जो लोग जहां वर्शिप कर रहे हैं उसको अधिकार को 1947 के बाद यथास्थिति में रखी जाएगी, लेकिन इसमें कुछ एक्सेप्शंस दिए गए हैं कि उन जगहों पे कार्रवाइयां हो सकती है जिन जगहों का ऐतिहासिक पुरातात्विक महत्व है, जो एएसआई के द्वारा प्रोटेक्टेड है। मतलब कि कल ये कोई कह दे भाई ताजमहल जो है वक्फ की जमीन है, एक एग्जाम्पल के तौर पे, भाई मुसलमानों को दे दो, यहां पे पहले से नमाज हो रहा है, ये मस्जिद है, यहां पे हमको ये सारा कुछ जो है हमारा हो जाए। कोर्ट ने कहा नहीं, क्योंकि ये एएसआई के द्वारा प्रोटेक्टेड मॉन्यूमेंट है, इस पे किसी धर्म का अधिकार नहीं हो सकता, ये ये कानून उस पे लागू नहीं होगा। अब ये जो हिंदू पक्ष है वो कोर्ट गए हैं, कोर्ट में ये कह रहे हैं कि gyanvapi masjid और ये तमाम चीजें वो एएसआई के द्वारा प्रोटेक्टेड मॉन्यूमेंट है, इसलिए 1991 का कानून उसके ऊपर लागू नहीं होगा। अब ये कोर्ट में जा रहे हैं, सुनवाई जब शुरू होगी तो हम अपडेट देंगे।
चलिए, एक इसी बीच दोनों तरफ से तर्क भी आ रहा है, बार बार ये कहा जा रहा है कि शिवलिंग है, शिवलिंग का दावा भी किया गया, कोर्ट ने आदेश भी शिवलिंग को सील करने का दे दिया, पर मुस्लिम पक्ष की तरफ से कल तो कोई बयान नहीं सामने आया, लेकिन आज सुबह बयान आया जिसकी चर्चा चल रही थी कि वो शिवलिंग नहीं फव्वारा है।
ये देखिए, कांग्रेसी दिमाग का एक उपज है। फव्वारा क्या होता है? फव्वारा होता है कि जिसमें कोई पत्थर हो, उसके अंदर से पाइप हो, पाइप से पानी निकलता हो, तभी तो फव्वारा कहेंगे। ये कल दिव्य ज्ञान चिदम्बरम जी और सलमान खुर्शीद को आया। सबसे बड़े दिव्य जो हिंदू जो हैं वो लुंगीधारी चिदम्बरम साहब, उन्होंने कहा कि भाई वो तो फव्वारा है, शायद वो गए नहीं होंगे। उन्होंने कल कहा फव्वारा, आज उनके घर पे जो है हर जगह छापेमारी पड़ रही है सीबीआई की। हजारों करोड़ रुपए जो है लूट करके इन लोगों ने अपना यूपीए के दौरान अपना महल पूरी दुनिया में जमीन खरीदा, जायदाद खरीदा, वो तो चिदम्बरम की बात अलग है। लेकिन फव्वारा, अरे भाई कोई मजाक चल रहा है? फव्वारे में तो पानी जाने का सिस्टम, पानी के निकलने का सिस्टम कहाँ है, कहाँ है?
लोग ये भी पूछ रहे हैं कि ठीक है मान लिया फव्वारा है, तो क्या इस तरह से आप छुपा के रखेंगे?
अरे भाई मैं ये कह रहा हूं कि फव्वारा है ही नहीं। जो वीडियो सामने नजर आ रहा है, जो वीडियो आपने दिखाया, उस वीडियो में हमें तो कहीं पाइप नजर नहीं आ रहा। और फव्वारे वाला वजू खाना, ये तो जिसको कहते हैं ना कि भाई सारे लोग, इतने सारे लोग वहां पे नमाज पढ़ते हैं। 24 घंटे के बाद समझ में आया जब चिदम्बरम को बताना पड़ा कि भाई ये फव्वारा है। दिक्कत क्या है कि ये किसी भी हाल में फव्वारा नहीं है। ये पत्थर कितनी पुरानी है, कब से वहां पे मौजूद है, कब इसकी कटिंग हुई, कब से क्या है, ये तो साइंटिफिक एज है। ये कोई वामपंथियों का जेएनयू वाले इतिहासकारों के मन, मन मुताबिक इतिहास तो होगा नहीं। आजकल तो वो साइंटिफिक है, कब बना नहीं बना वो सारी चीजें सामने आ जाएंगी। और इस दौरान ये जो विवाद आप बता रही हैं कि जो कोई फव्वारा कह रहा है, कोई कुछ कह रहा है, कोई कुछ कह रहा है, वीडियो जो सामने आपने दिखाया वो जो लोग सर्वे करने के लिए गए, सोहन लाल ने भी, उन्होंने साफ-साफ कहा कि यही है ओरिजिनल। अब ये खंडित है नहीं है, क्या है, उसमें दो बातें समझिए। जो बात मैं बता रहा हूं गौर से आप लोग उसको ध्यान से आप समझिए। शिवलिंग ऊपर जो नजर आ रहा है, वो चारों तरफ एक वॉल से घिरा हुआ है। ठीक, अब ये शिवलिंग कितना नीचे तक है इसको जानने के लिए उधर नीचे जाने के रास्ते पे जो सर्वे की टीम नीचे गई तो वो बता रहे हैं कि वो ऊपर से लेके नीचे तक है और नीचे कितना गहरा है वो अभी मालूम नहीं है। अब सोहन लाल बता रहे हैं कि पुराण के मुताबिक काशी में 100 फीट ऊंचा शिवलिंग है, ऐसा जिक्र है। तो ये कैसे मालूम चलेगा? ये मालूम तब चलेगा जब वहां पे अब खुदाई होगी, जब वहां पे रिसर्च होगा। जिस तरह से राम मंदिर के अंदर जब ये लोग कहते थे भाई कुछ नहीं है, कुछ नहीं है, मस्जिद के नीचे कुछ नहीं है, तो फिर जब कोर्ट ने कहा कि भाई खुदाई करो, मालूम करो, तो पूरा का पूरा मंदिर निकल आया। अब ये शिवलिंग कितनी बड़ी है, कितनी पुरानी है, इसके लिए कैसे मालूम चलेगा? इसके लिए तो तब मालूम चलेगा जब कोर्ट के द्वारा ये कहा जाए कि अब यहाँ पे खुदाई होनी चाहिए। अब इसके लिए हिंदू पक्ष बनारस की कोर्ट में जाकर के आज अप्लाई करने जा रहा है, ये प्ली लगाने जा रहा है कि एक तो आपने सुरक्षित कर लिया और शिवलिंग के चारों तरफ जो वजूखाना में जो कंस्ट्रक्शंस हैं उसको हटाया जाए, ये मालूम किया जाए ये शिवलिंग कहाँ तक है, कब तक है और इसके बेस में क्या है, अपने आप मालूम चल जाएगा फव्वारा है या शिवलिंग है।
अब तो कई मांगे भी की जा रही है, जैसा कि आपने बताया कि मलबे को लेकर भी सर्वे के लिए याचिका दाखिल की जाने की बात की जा रही है, साथ ही शौचालय को शिफ्ट करने की बात की जा रही है, वजूखाने को शिफ्ट करने की बात की जा रही है। पर इसी बीच जो बड़ी अपडेट हम अपने दर्शकों को बता रहे हैं कि आज सर्वे की रिपोर्ट नहीं सौंपी गई, तो नो डाउट दस घंटे से ज़्यादा की वीडियोग्राफी है, पंद्रह सौ ज़्यादा, पंद्रह सौ से ज़्यादा फोटोग्राफ्स है, तो क्या जब ये रिपोर्ट पेश होगी बाद में तो क्या दावा और ज़्यादा मजबूत हो जाएगा?
देखिए, जो लोग मुस्लिम पक्ष की तरफ से तो मुझे एक भी दलील दिखाई नहीं दी अभी तक,
सिर्फ यही कह रहे हैं कि वो फव्वारा है।
अब सब चीज में वो नकार रहे हैं, लेकिन कोई किसी चीज का वो सबूत नहीं दे रहे हैं। जो जिस बॉडी लैंग्वेज से जो मुस्लिम पक्ष के लोग जो सर्वे में मौजूद थे, उनके बॉडी लैंग्वेज से ही मालूम चल रहा है कि वो मैदान छोड़ के भागने वाले हैं। जिस हिसाब से ये लोग, मुझे कोई बता दे कि चलो भाई ये फव्वारा है या शिवलिंग है, अंदर जो मूर्तियां मिली हैं उसका क्या, अंदर जो श्रृंगार गौरी का जो टॉप जो नजर आ रहा है, जो मस्जिद के जो गुम्बद जो बाहर से नजर आता है, अंदर वो मंदिर का स्ट्रक्चर है, कोई उसका बेस नहीं है। मंदिर के स्ट्रक्चर पर ही आपने ढक पोत करके आपने एक गुंबद बना दिया। भाई ये सारी चीजें तो मौजूद हैं। आपको ये जो घंटों घंटों जो वीडियोग्राफी हुई है उसके हर पहलू को भी तो ध्यान देना पड़ेगा। जो चीज दिन के उजाले की तरह साफ है, जिसमें दस्तावेज साफ साफ बता रहे हैं कि किस हिसाब से औरंगजेब का बयान है, उसका आदेश है, फरमान है, और ये डॉक्यूमेंटेड है कि इस मस्जिद मंदिर को कैसे तोड़ना है, मंदिर के जगह पे क्या बनना है, इसका भी आदेश, इसका भी फरमान ये औरंगजेब तो ये सारी चीज़ें कागजात बता रहे हैं, दस्तावेज बता रहे हैं, ज़मीनी हकीकत बता रहा है, जो पुरातात्विक चीज़ें जो निकल रही हैं वो बता रहा है। सारी चीज़ें अपने आप में इस बात को चीख चीख के कह रही हैं कि ये मस्जिद कभी था ही नहीं, ये शुरू से ही मंदिर है। और 97, 1947 में भी ये मंदिर था, आज भी ये मंदिर है, क्योंकि मंदिर तो वही होगा जहां मूर्तियां होंगी, जहां मूर्तियां होंगी वही मंदिर होगा, जहां शिवलिंग होंगे वही तो शिवालय होगा। आप उसके ऊपर, शिवालय के ऊपर आप फवारा की तरह कुछ टेंट लगा दो और कह दो भाई मस्जिद है, मंदिर के स्ट्रक्चर के ऊपर गुंबद बना दो, कह दो भाई मस्जिद है, तो उससे थोड़ी हो जाता है। तो ये अब देखना होगा कि कोर्ट में ये पूरी चीज़ें जो पेश होती हैं, पेश होने के बाद बनारस कोर्ट की तरफ से क्या कहा जाता है, और नज़र जो है हमारी बनी हुई रहेगी सुप्रीम कोर्ट के ऊपर, जहां आज इस पे बहस होना है।
चलिए, शुक्रिया अपडेट देने के लिए। तो आज की सबसे बड़ी खबर यही है जिसपे सभी की निगाहें टिकी थी कि आज सर्वे की रिपोर्ट सौंपी जानी थी कोर्ट में, पर आज सर्वे की रिपोर्ट नहीं सौंपी गई। दो से तीन दिन का और वक्त मांगा गया है। पर आज की सबसे बड़ी खबर यह भी है कि सुप्रीम कोर्ट से फैसला आना है, उसकी भी अपडेट आपको बताएंगे। ज्ञानवापी से जुड़ी हर अपडेट के लिए देखते रहिए Capital TV. फिलहाल कैमरा पर्सन अशोक के साथ मैं पूजा, Capital TV.